अभी हाल ही में 19 मई शुक्रवार को आरबीआई मतलब भारतीय रिजर्व बैंक ने यह घोषणा की है कि 2000 रुपये के नोट अब मार्केट में नहीं चलेंगे, इनका लीगल टेंडर समाप्त कर दिया जाएगा। और जिस तरह से पहले 500 और 1000 रुपये के नोट बंद हो गए थे, ठीक उसी तरह से अब 2000 रुपये के नोट भी आगे जाकर बंद कर दिए जाएंगे। आरबीआई ने यह भी बताया कि इससे आम जनता को किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं होगी। यह नोट मार्केट में सर्कुलेट होते रहेंगे, बैंक में जमा भी होंगे और बदले भी जाएंगे, लेकिन एक समय सीमा के बाद इनका सर्कुलेशन बंद कर दिया जाएगा। तो आगे अब इन नोटों का क्या होगा, जिसके पास 2000 रुपये के नोट हैं उनका क्या करना है, कब तक बैंक में नोट जमा किए जाएंगे या बदले जाएंगे और इनका कोई चार्ज तो नहीं देना पड़ेगा। इस तरह के बहुत सारे सवाल कई लोगों के मन में आ रहे होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको 2000 रुपये के नोट से जुड़ी हुई सभी बातें बताऊंगा और कोशिश करूंगा कि मैं आपके सारे सवालों का जवाब दे सकूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो पहला प्रश्न है, 2000 रुपये के नोटों को बंद क्यों किया जा रहा है? साल 2016 का नोटबंदी का वह समय तो सभी को याद होगा जब 500 और 1000 रुपये के नोट को बैन कर दिया गया था, जिससे मार्केट में अचानक से करेंसी की कमी हो गई थी और उसी कमी को पूरा करने के लिए आरबीआई ने 2000 रुपये के नोट को लॉन्च किया था, जिससे बहुत कम नोटों की संख्या में ज़्यादा अमाउंट मार्केट में सर्कुलेट हो सके और करेंसी की ज़रूरत को जल्दी से पूरा किया जा सके। और जब बाज़ार में रुपयों का सर्कुलेशन 100 रुपये, 500 रुपये के नोटों से पर्याप्त रूप में, पर्याप्त मात्रा में होने लगा, तब सन 2018 में 2000 रुपये के नोटों की छपाई बंद कर दी गई, जबकि 2000 रुपये के नोट जो आज बाज़ार में हैं उनमें से ज़्यादातर 2017 या उससे पहले के जारी किए गए थे। और उन नोटों का अनुमानित जीवन काल मतलब उन नोटों की लाइफ 4 या 5 साल की ही थी। यह भी देखा गया कि आम जनता की करेंसी की आवश्यकता को 100 रुपये, 50 रुपये, 500 रुपये के नोट से पर्याप्त रूप में पूरी की जा रही है और 2000 रुपये के नोट का आमतौर पर लेन देन के लिए उपयोग नहीं किया जाता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्लीन नोट पॉलिसी के तहत यह निर्णय लिया कि 2000 रुपये के नोट का लीगल टेंडर अब समाप्त कर दिया जाएगा, मतलब 2000 रुपये के नोट को बंद कर दिया जाएगा। तो दूसरा क्वेश्चन है, क्लीन नोट पॉलिसी क्या है? जब भारतीय रिजर्व बैंक कोई भी नोट जारी करती है तो उसकी एक लाइफ होती है, हर नोट के लिए एक जीवन काल होता है, जिसके बाद वह नोट गलने या फटने लग जाता है। और इस तरह के नोट के बदले बैंक आपको अच्छी क्वालिटी के नए नोट प्रोवाइड करती है और इसी पॉलिसी को क्लीन नोट पॉलिसी कहते हैं। व्यक्ति अपने पास रखे 2000 रुपये के नोट का क्या करें? तो जिनके भी पास 2000 रुपये के नोट हैं वह उन्हें अपने बैंक से अकाउंट में जमा कर सकते हैं या फिर उन्हें किसी बैंक से बदल भी सकते हैं, जिसमें आपको 2000 रुपये के नोट के बदले 100 रुपये या 500 रुपये के नोट मिल जाएंगे। नोटों को बैंक से बदलने या जमा करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने 23 मई 2023 से 30 सितंबर 2023 तक का समय दिया हुआ है। यह समय लगभग 4 महीने से ज़्यादा का है, जिसमें कोई भी व्यक्ति अपनी नोटों को बैंक से आसानी से बदल सकता है। तो एक बार में कितने रुपए बदले जा सकते हैं या फिर जमा किए जा सकते हैं, इसकी सीमा क्या है?
आप जिस बैंक के ग्राहक हैं या कस्टमर हैं या जिस बैंक में आपका खाता है, उस बैंक की केवाईसी के नियम के अनुसार आप कितने भी रुपए, कितने भी 2000 रुपये के नोट बैंक में जमा कर सकते हैं। खाते में नोट जमा करने की कोई भी लिमिट नहीं है, आप कितने भी नोट जमा कर सकते हैं। लेकिन जब आप नोट बदलना चाहते हैं तो एक बार में बीस हज़ार रुपये तक की सीमा के दो हज़ार रुपये के नोट आप बदल सकते हैं। मतलब आप दो दो हज़ार रुपये के नोटों को बीस हज़ार रुपये तक ही एक बार में बदल सकते हैं। इससे ज़्यादा दो हज़ार रुपये के नोट आप नहीं बदल सकते। क्या दो हज़ार रुपये के नोटों को बदलने के लिए बैंक का ग्राहक होना ज़रूरी है? बैंक में खाता होना ज़रूरी है या नहीं? नहीं, बैंक का ग्राहक होना ज़रूरी नहीं है। आप किसी भी बैंक से दो हज़ार रुपये के नोटों को बदल सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि बैंक में आपका खाता हो। यदि किसी बैंक में व्यक्ति का खाता नहीं है तो उस बैंक से भी आप दो हज़ार रुपये के नोटों को बदल सकते हैं। आरबीआई का रूल है कि दो हज़ार रुपये के नोटों को बदलने के लिए बैंक का ग्राहक होने या बैंक में खाता होने की आवश्यकता नहीं है। तो क्या दो हज़ार रुपये के नोट बदलने के लिए बैंक को कोई चार्ज देना पड़ेगा? जी नहीं, दो हज़ार रुपये के नोट की एक्सचेंज सुविधा के लिए कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। यह बिल्कुल फ्री है। आप किसी भी बैंक से अपने दो हज़ार रुपये के नोट को बदल सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई भी चार्ज देने की कोई आवश्यकता नहीं है।